नमस्कार दोस्तों, NIFTY BABA चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने कल बताया था कि आपने चौदह सात सौ पंद्रह के ऊपर पोजीशन लेनी है, तो हमने चौदह सात सौ पंद्रह के ऊपर पोजीशन ली और वही हुआ। मार्केट सीधे, मार्केट ने सीधा ब्रेकआउट दिया और मैंने कहा था चौदह सात सौ तिरसठ के पास आपने एक बार प्रॉफिट बुक कर लेना है। तो हमने पहले चौदह सात सौ पंद्रह से चौदह सात सौ तिरसठ के बीच अपना प्रॉफिट बुक कर लिया और हमें तकरीबन पैंतालीस पचास पॉइंट का इससे प्रॉफिट। उसके बाद मैंने कहा था कि जैसे चौदह सात सौ तिरसठ और चौदह आठ सौ का एरिया निकले तो चौदह आठ सौ के ऊपर आपने फिर से बाय करना है। और ये देखिए चौदह आठ सौ के ऊपर एक अच्छा ब्रेकआउट आया और इसे चौदह आठ सौ छिहत्तर, जहां मैंने लेवल बताया था one four eight seven six तक के टारगेट मिले। तो इस तरह से सत्तर अस्सी पॉइंट का ऊपर प्रॉफिट हुआ, पचास पॉइंट का नीचे और एक सौ तीस पॉइंट का प्रॉफिट हमें बड़े आराम से और सेफली हुआ। तो तभी कहा जाता है NIFTY BABA चैनल के साथ जुड़िए, ज़्यादा से ज़्यादा आपकी नॉलेज बढ़ेगी, आप कभी ट्रैप नहीं होगे और आपका प्रॉफिट ही होगा, लॉस का कोई चांस ही नहीं रहा। और स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करना है। और जो दर्शक नए आए हैं वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं और नीचे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है उसे जरूर ज्वाइन कीजिए। और इसके अलावा तीन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म हमने प्रोवाइड किए हैं, एंजल ब्रोकिंग, आस्था ट्रेडिंग और इंडिया इन्फोलाइन। इन तीनों में से किसी में भी आप अपना डीमैट अकाउंट खोल सकते। तो अब आगे बढ़ते हैं, इसके आगे है bank NIFTY. bank NIFTY में भी जैसा कि मैंने कहा था बत्तीस पाँच सौ बारह तक का कोई भी डिप पे आपने बाई करना है, तो बत्तीस आठ सौ पचास पे हमने बाई किया और ये सीधा बैंक निफ्टी तकरीबन हमारा टारगेट तैंतीस नौ सौ तिहत्तर का था और दिन के हाई पर ही बंद हुई है। तो इस तरह से इसने बैंक निफ्टी में हमें तकरीबन एक हज़ार या आठ सौ अंक का प्रॉफिट हमने इसमें भी बड़े आराम से कमाया। और हमने तीन स्टॉक्स थी, तीनों स्टॉक्स बहुत ज़बरदस्त चले। और पहला था दीपक नाइट्रेट। दीपक नाइट्रेट को अगर किसी ने one seven six, six seven पे लिया है तो वन सेवन डबल एट पे क्लोज हुआ है। तो इस तरह से इसमें हमें तकरीबन ट्वेंटी पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। अगर इसने कोई किसी ने यहाँ से लिया है वन सेवन नाइन सेवन से तो अठारह सौ पचास तक गया, तो पचास पॉइंट का प्रॉफिट उसे भी, मतलब अब अगर किसी ने खुलते ही लिया है उसे भी पचास पॉइंट का प्रॉफिट है, किसी ने डिप की वेट की है तो उसे भी बड़े आराम से प्रॉफिट। तो दूसरा जो स्टॉक है पीडीलाइट इंडस, सॉरी, दूसरा जो स्टॉक था वो था एसबीआई। एसबीआई में हमने थ्री फिफ्टी सेवन पे बाय किया और ये इसने जो हाई लगाया थ्री सिक्सटी फोर, तो इस तरह से हमें एट पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ से हुआ। और I R C T C, I R C T C अगर खुलते किसी ने लिया है वन सेवन एट सेवन से तो उसे वन एट वन सिक्स तक का प्रॉफिट हुआ। तो इस तरह से बीस छब्बीस पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ से हुआ। और किसी ने डिप का वेट किया है वन सेवन सेवन फाइव से तो फिर भी उसे पंद्रह पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। इस तरह से मैंने तीनों स्टॉक से कम से कम 20-30 पॉइंट का तो हर स्टॉक में हुआ है और इस तरह से 50-60 पॉइंट का प्रॉफिट आराम से। तो अब चलते हैं कल के लिए। कल के लिए जो सबसे पहला स्टॉक मैं लेकर आया हूँ आपके लिए वो है पीडीलाइट इंडस्ट्री। अब पीडीलाइट इंडस्ट्री को डेली चार्ट पे देखते हैं। ये देखिए पीडीलाइट इंडस्ट्री ने ट्वेंटी डेमा के ऊपर बहुत बड़ा ब्रेकआउट दिया है और अब ये अपनी हाई ट्रेजेक्टरी और हाई लेवल पे जा रहा है। ये है one nine two eight one nine double और वी शेप रिकवरी आ रही है। वन एट सेवन थ्री तक के हर एक डिप पर आपने बाय करना है। वन एट फाइव नाइन का स्टॉप लॉस रखना है और ऊपर वन नाइन टू एट और वन नाइन डबल थ्री के टारगेट। दूसरा है बालकृष्ण इंडस्ट्री। बालकृष्ण इंडस्ट्री में देखिए कितनी बढ़िया रिकवरी आई है डेली चार्ट पे और ये तकरीबन यू शेप रिकवरी आ रही है और ये अपने हाई लेवल पर जा रहा है। तो इसको भी आपने वन सेवन फोर एट तक के किसी भी डिप को बाय करना है, वन सेवन फोर जीरो का स्टॉप लॉस रखना है और ऊपर जो टारगेट रहेंगे वो रहेंगे one seven nine one, one eight one three, one eight four eight और वन एट सेवन फोर। तीसरा है सीमेंस। सीमेंस को भी आपने वन एट फाइव सिक्स तक के किसी भी लेवल पर आपने बाय करना है और वन एट फोर सेवन इसका स्टॉप लॉस रहेगा। ये वन एट फोर सेवन पे क्या है, ये है फिफ्टी डेमा, तो फिफ्टी डेमा इसे बड़ी सपोर्ट देगा और कोशिश कीजिए अठारह सौ चालीस का स्टॉप लॉस लगाइए और अगर वन एट सेवन थ्री के ऊपर मिले तब भी बाय करना है और टारगेट one eight nine seven, one nine double one, one nine three six, one nine four nine और वन नाइन सिक्स वन तक के मिल। ये तीनों स्टॉक्स पिडिलाइट, बालकृष्ण और बालकृष्ण इंडस्ट्री और तीसरा है सीमेंस। अब हम आगे बढ़ते हैं बैंक NIFTY. bank NIFTY में हमने क्या करा, अब देखिए बत्तीस पाँच सौ बारह, थ्री टू फाइव वन टू तक के किसी भी डिप पर आपने बाय करना है और ये लेवल आपने नोट रखने। इन लेवल में किसी पे भी आए आप कोशिश कीजिए कि बाय कीजिए। Three two five one two तक के किसी भी डिप पे आपने इसे बाय करना है। ऊपर की ओर थ्री फोर वन नाइन सिक्स, चौंतीस दो सौ एक बड़ा रेजिस्टेंस रहेगा। Three four zero seven one, three four one nine six, मतलब जैसे ही चौंतीस हजार आने वाला हो, जो मेरी तो यही राय है कि तैंतीस नौ सौ तिहत्तर जैसे ही आए तो निकल जाइए प्रॉफिट बुक करके। और तैंतीस नौ सौ तिहत्तर मैं क्यों कह रहा हूँ, ये देखिए कि चौंतीस जीरो, ये है चौंतीस दो सौ, यहाँ पे है फिफ्टी डैम, फिफ्टी डैमा चौंतीस दो सौ पर है और तैंतीस नौ सौ तिहत्तर से चौंतीस दो सौ टेक्निकली चार्ट पे ये एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है। तो जैसे ही ये रेजिस्टेंस क्रॉस कर गया, मान लीजिए ये चौंतीस दो सौ भी आज की तरह ही बैंक निफ्टी क्रॉस कर गया तो सीधा जाके ये फिर से एक हज़ार या दो हज़ार अंक का की रन दे सकता है और ये जाएगा three seven zero six nine तक। Three seven zero six nine फिर इसका फाइनल टारगेट होगा और ऊपर के लेवल आपने ये सारे नोट कर लिए, ये मैं करके दिखा रहा हूँ, ये सारे नोट कर लिए। इन लेवल्स पर ही आप अपने अपने प्रॉफिट बुक करते रहना। और इन लेवल्स का मतलब ये होता है, मान लीजिए हमने चौंतीस दो सौ से बाय किया, चौंतीस चार सौ बहत्तर आया, तो चौंतीस चार सौ बहत्तर पर हमने एक बार प्रॉफिट बुक कर लिया और जैसे ही ये क्रॉस हो फिर से बाय कर, फिर ऊपर का टारगेट। तो ये होता है सिस्टम इसमें ट्रेडिंग करने का और सेफ ट्रेडिंग से आप कभी ट्रैप नहीं हो। उम्मीद है आपको आपने ये लेवल नोट कर लिया, क्योंकि अब लेवल ज़्यादा है, क्योंकि बैंक निफ्टी बड़े बड़े रन दे रहे और मैंने जैसे पहले ही तीन चार दिन पहले बता दिया, अब निफ्टी को बैंक निफ्टी भगाएगी और बैंक निफ्टी और फाइनेंस के से रिलेटेड जो स्टॉक्स होंगे वही निफ्टी निफ्टी को खींचकर ऊपर की, तो वही हो रहा है जैसा कि मैंने एक हफ्ते पहले ही बता दिया। तो अब आगे, अब आते हैं हम निफ्टी पर। इंडिया विक्स 22.58, आज थोड़ी वोलेटिलिटी कम रही, नहीं तो रोज एक बजे के बाद बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी बढ़ जाती और आज भी देखिए डेढ़ बजे के बाद वैसे ही ऊपर नीचे मार्केट शुरू हो गई। तो इस तरह से जैसे मैंने बताया एक डेढ़ बजे तक की ट्रेडिंग सबसे बेस्ट होती है। उसके बाद कोशिश कीजिए कि अपने आप को दूर करिए ट्रेडिंग। उसके बाद अब आते हैं ऑप्शन चेन पर। पहले पुट कॉल रेशियो देख लें। पुट कॉल रेशियो है निफ्टी की 1.57, फिर भी ठीक है, बुल्स के फेवर में है, पर अब थोड़ा सा रेजिस्टेंस के पास आ रही है। तो इसकी जो काफ़ी 1.57 है वो 1.65 के पास आ रहा है और जैसे ही 1.65 आया तो मार्केट रुक जाएगी वहाँ पे, ये देख। और ऑप्शन चेन में अगर देखें तो चौदह छः सौ से चौदह आठ सौ तक बहुत अच्छी पुट राइटिंग हो रही है। ये देखिए चौदह छः सौ पर 36 लाख, चौदह सात सौ पर 37 लाख, thirty four one four double eight पर चौदह आठ सौ पर 27 लाख। तो इस तरह से भारी पुट राइटिंग हो रही है इस हर लेवल पर, one four six double zero पे, one four seven double zero पे, वन फोर एट डबल। तो ये एक अच्छी सपोर्ट का काम करेंगे। इधर देखें अगर तो कॉल राइटिंग का क्या हाल है, तो कॉल राइटिंग का अगर आप देखेंगे तो काफ़ी बुरा हाल। क्यों? क्योंकि ना तो चौदह आठ सौ पर पचास पर भी कॉल राइटर भाग गया है, चौदह नौ सौ पचास पर भी कॉल राइटिंग बहुत कम हो रही है। अगर कॉल राइटिंग कहीं हो रही है तो वो सीधी पंद्रह हज़ार पर हो रही है। पंद्रह हज़ार पर सिक्सटी टू लाख के करीब कॉल राइटर है और सबसे ज़्यादा अगर कॉल राइटर ऐड हो रहा है तो पंद्रह एक सौ पर हो रहा है। मतलब कि पंद्रह हज़ार पर भी इतना कॉन्फिडेंस नहीं है जितना पंद्रह एक सौ पर अब धीरे धीरे आ रहा है। मतलब पंद्रह हज़ार से पंद्रह एक सौ तक का रन हमें मिलने की भी उम्मीद बन रही है ऑप्शन चेन के हिसाब। यही कारण है कि कॉल राइटर अब कहीं पर भी खड़े होने से डर रहा है। चौदह नौ सौ पर देखिए कॉल राइटर, कॉल राइटिंग बिल्कुल माइनस है, माइनस नाइन्टी नाइन। तो इससे पता चलता है कि कल मार्केट चौदह नौ सौ के भी ऊपर खुलने की उम्मीद। यही कारण है कि कॉल राइटर जाते जाते निकल गया तीन तीस के आसपास, पहले काफ़ी था और ये निकल गया। तो इससे पता चलता है कि अब कॉल राइटर को बिल्कुल भी चौदह नौ सौ पर भी कॉन्फिडेंस नहीं रहा। तो अब हम आते हैं निफ्टी पर, निफ्टी के चार्ट, चार्ट पे देखिए अब हमने इसमें क्या देखिए, अब क्या करना है, 14763 अब हमारा ये स्ट्रॉन्ग बेस और उसके ऊपर 14800 एक हमें सहारे का काम करेगा, मतलब चौदह आठ सौ एक सपोर्ट रहेगी और चौदह सात सौ तिरसठ उससे नीचे से सपोर्ट दे, चौदह सात सौ से तिरसठ से लेकर चौदह आठ सौ तक का लेवल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा। और यहाँ तक कि किसी भी डिप पर आपने बाई करना है और ये लेवल है, अगर चौदह आठ सौ सोलह पे मिले तब भी बाय कीजिए, चौदह आठ सौ चालीस पे मिले तब भी बाय कीजिए। और ऊपर के टारगेट जो हमारे लिए खुले हैं वो हैं चौदह नौ सौ, चौदह नौ सौ अठारह, चौदह नौ सौ तिरपन, चौदह नौ सौ तिरासी तक के हमें टारगेट मिल सकते हैं। अगर चौदह नौ सौ तिरासी कल की डेट में इसने क्रॉस कर दिया तो फिर से एक बड़ी रैली आएगी, वो सीधा इसे पंद्रह एक सौ तिहत्तर पर जाकर को। तो जैसे मैंने उधर बैंक निफ्टी में बताया कि 2000 अंक की रैली, तो इस तरह से उधर दो हज़ार अंक की अंक की रैली आ सकती है, इधर डेढ़ सौ दो सौ अंक की रैली उसके ऊपर आ सकती है। तो चौदह नौ सौ तिरासी, वन फोर नाइन एट थ्री, ये लेवल याद रखिए। यहाँ पर आकर आपने एक बार अपना प्रॉफिट बुक करना। और पोजीशन ऊपर की ओर कहाँ लेनी, तो ऊपर की ओर मान लीजिए ये गैप अप खुलती है निफ्टी, तो चौदह नौ सौ अठारह एक ऐसा लेवल, लेवल रहेगा कि मान लीजिए ये चौदह नौ सौ पे खुलती है, तो जैसे ही ये चौदह नौ सौ अठारह के ऊपर जाए तब बाय करना है, ऐसे नहीं कि चौदह नौ सौ पे बाय करके बैठ जाए, चौदह नौ सौ अठारह के ऊपर जाए तभी बाय करना है और फिर चौदह नौ सौ तिरासी तक के टारगेट मिलेंगे। और मान लीजिए चौदह नौ सौ अठारह के ऊपर ही खुल गई, चौदह नौ सौ तीस, चौदह नौ सौ चालीस पे, तो फिर डिप का वेट कीजिए, चौदह नौ सौ अठारह पे जैसे ही आए तो फिर से बाय कीजिए, और फिर तो चाहे चौदह नौ सौ, चौदह नौ सौ अठारह ही एक बड़ी सपोर्ट का काम करेगा। और उसके ऊपर हमने चौदह नौ सौ तिरासी पर एक बार प्रॉफिट बुक करके निकल जाना है। फिर हमने वेट करनी है कि क्या ये चौदह नौ सौ तिरासी के ऊपर सस्टेन हो रही है, फिर पंद्रह हज़ार नहीं देखना कि पंद्रह हज़ार के ऊपर नहीं, ये पहले तो यही देखना है कि चौदह नौ सौ तिरासी के ऊपर सस्टेन हो रही है, और जैसी सस्टेन हो तो एक लेवल एक मैं और बता देता हूँ कि जो हेल्प करेगा, पंद्रह हजार आठ, पंद्रह हजार ये लेवल। अगर मान लीजिए चौदह नौ सौ तिरासी आपने प्रॉफिट बुक कर लिया तो आपको कॉन्फिडेंस कहाँ पे आएगा, कॉन्फिडेंस आएगा पंद्रह जीरो दस, और जैसे ये पंद्रह जीरो दस के ऊपर निकले तब आपने निफ्टी को दोबारा से बाय करना है। ऊपर के टारगेट मैंने आपको बता दिए हैं, ये रहेंगे पंद्रह जीरो नब्बे, पंद्रह एक सौ छब्बीस और पंद्रह एक सौ तिहत्तर, ये एक फाइनल टारगेट है पंद्रह तिहत्तर। उसके बाद निफ्टी और बैंक निफ्टी में ट्रेडर्स एक नई पोजीशन लेंगे या कंसोलिडेट होगी निफ्टी, जैसे कि मैंने कल भी बताया था, आज भी वैसे ही हुआ, वहाँ पे कंसोलिडेट हुई चौदह सात सौ तिरसठ से चौदह आठ सौ के आसपास और उसके बाद ब्रेकआउट, तो फिर ये यहाँ पे भी कंसोलिडेट। तो इस तरह से उम्मीद है कि आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी रोज़ की तरह। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।